नमस्कार दोस्तों, माई किसान दोस्त यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपका किसान दोस्त यश जाट। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फसल गहाई करने वाली थ्रेसर मशीन के बारे में। दोस्तों, आज मार्केट में कई सारी थ्रेसर मशीन उपलब्ध है। कटर मशीन है, टोकरी मशीन है, लाइट से चलने वाली मशीन है। और आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ टोकरी मॉडल Punjab वन मशीन के बारे में, जो मैंने इस साल ख़रीदी है और मुझे काफ़ी अच्छी लगी। और इसकी क्या-क्या विशेषता है, कितने समय में ये आपकी फसल को निकालती है, इन सारी बातों को लेकर आज का वीडियो है। इससे पहले दोस्तों, मेरे पास विश्वकर्मा की 25 एच पी की जो मशीन है, थ्रेसर मशीन, वो है। उसके बारे में भी मैं थोड़ा सा आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। लेकिन दोस्तों, इन सारी जानकारियों को शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा निवेदन है कि जो किसान भाई पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं या पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, वो इस वीडियो को अभी यहाँ रोक दे और रोक कर वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। साथ ही पास आए घंटी के निशान को भी दबा दे, ताकि जब भी हम यहाँ खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारी डालें तो उसकी सूचना आप तक पहुँच पाइए। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं थ्रेसर मशीन के बारे में जानकारी। दोस्तों, मेरे पास विश्वकर्मा की जो मशीन है वो 25 एचपी की मशीन है और इसे मैं स्वराज 735 से ऑपरेट करता हूँ। इससे आप बड़े आकार के या बड़े दाने की जो फसलें हैं जैसे गेहूँ, सोयाबीन, ये आसानी से निकालती है और काफ़ी स्पीड से निकालती है। 10-11 बोरी ये एक घंटे की भर देती है। लेकिन साथियों, इसके अंदर क्या है, मजदूरों की संख्या ज़्यादा लगती है। एक तो आपके जो फसल निकलती है तसले में, उसे उठाने वाले मजदूर की ज़रूरत है, होती है। साथ ही इसके अंदर फसल देने वाले दो मजदूरों के ऊपर ज़रूरत होती है, इसके जो पेटी है उस पर खड़ा रहना पड़ता है। साथ ही दो मजदूर नीचे की तरफ रहते हैं जो फसल को मजदूरों तक पहुंचाते हैं। कुल मिला के इसमें पाँच एक मजदूर की तो आवश्यकता होती होती है और ये ट्रैक्टर से ऑपरेट होती है। साथ ही दोस्तों, इसके अंदर जो छोटे दाने वाली फसलें हैं वो सही नहीं निकल पाती है। जैसे आपका यह हो गया सरसों हो गया, जीरा हो गया, अजवाइन हो गई, आपका मसूर हो गई, साथ ही आपकी जो इसबगोल हो गया, ये इन फसलों को आसानी से नहीं निकाल पाती है, उसके अंदर उड़ जाता है और साफ नहीं आता है। तो मैं इसका उपयोग छोटी दाने वाले फसलों के लिए नहीं करता हूँ। उसके लिए मैं जो मैंने नई मशीन खरीदी है उसका उपयोग करता हूँ। तो चलिए जानते हैं दोस्तों नई मशीन के बारे में पूरी जानकारी। दोस्तों, ये जो मशीन है इसको टोकरी मॉडल, बास्केट मॉडल मशीन कहा जाता है, थ्रेसर मशीन कहा जाता है। इसके अंदर आप सोयाबीन, जवार, बाजरा, अरहर, सरसों, धनिया, जीरा, अजवाइन, मेथी, अलसिया, चना, मसूर, इसबगोल, कलौंजी, बरसीम, ग्वार, गेहूं, तारामीरा, तुलसी आदि कई सारी फसलें हम आसानी से निकाल सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये इसके अंदर दांते लगे हुए हैं और ये पीछे एक टोकरी है, बास्केट है, इसके अंदर फसल को डाला जाता है और दांते ऊपर की तरफ खींच लेते हैं। साथ ही इसके अंदर जो डंठल आते हैं वो इसके जरिए निकलकर यहाँ आ जाते हैं और वापस अंदर की तरफ मशीन के अंदर चले जाते हैं। साथ ही दोस्तों इसके अंदर आप देख रहे हैं एक ये हत्ता लगा हुआ है, इसे हम नीचे की तरफ अगर खींच लेते हैं तो पीछे से बास्केट के अंदर से फसल जाना बंद हो जाती है, यानी कुछ गिर जाए, कुछ भी हो जाए या फिर ट्रैक्टर दब रहा हो तब इसको खींचा जाता है, इसको रोका जाता है। इससे ये वाला प्रोटेक्शन पूरा पीछे का जो फसल खींचने वाला है वो रुक जाता है, जिससे आपके अंदर जो ड्रम है वो पूरी खाली हो जाता है। उधर का पार्टीशन चालू रहता है, इधर का पार्टीशन बंद रहता है, फसल रुक जाती है और फिर वापस इसको ऊपर कर देते हैं तो सारी फसलें चलने लगती है। साथ ही दोस्तों इसके ऊपर एक और हत्ता आपको दिखाई दे रहा है। इस हत्ते को उठाने पर अंदर यदि आपके कंकर वगैरह कुछ भी आ जाते हैं तो वो बाहर आसानी से निकल जाते हैं, मतलब पूरे ड्रम को आपको खोलने की ज़रूरत नहीं होती। इसको ऐसे खोलने पर इसके अंदर कंकर पत्थर कुछ भी आता है तो बाहर की तरफ यहाँ से निकल जाता है, यानी कि आपके जो अंदर कटर लगे हुए हैं उनका कोई नुकसान नहीं होता है। चलिए हम ऊपर चढ़ के इसको आराम से देख लेते हैं। इसको हम खोल के देखते हैं कि कहाँ से वो पत्थर वत्थर बाहर आते हैं। ये देखिए इसके अंदर जो दांते लगे हुए हैं, यहाँ अगर पीछे फसल देते हैं तो उस समय अगर कुछ भी आ जाता है तो वो आसानी से बाहर की तरफ फेंका जाता है। साथ ही ऊपर से हम चेक भी कर सकते हैं कि अपनी जो ड्रम है उसके अंदर क्या पत्थर वगैरह तो नहीं आए हैं, या फिर कुछ बहुत सी बार कोई चीज़ें गिर जाती है तो वो यहाँ से आसानी से देख सकते हैं। इसके कटर भी देख सकते हैं कि सही है कि नहीं है। चलिए दोस्तों अब नीचे की तरफ हम इस मशीन को पूरा देखते हैं। दोस्तों इस मशीन की जो कीमत है वो है साढ़े तीन लाख रुपए और यहाँ से आप इस मशीन के अंदर ऑयल दे सकते हैं। इनके जो पार्ट्स हैं काम करने के लिए ऑयल की आवश्यकता होती है तो यहाँ से आप ऑयल भर सकते हैं। साथ ही फैन बेल्ट लगी हुई है, फैन बेल्ट कम ज़्यादा करने के लिए पुली है जिससे आपका जो अंदर रोटर घूमता है उसकी स्पीड कम ज़्यादा हो जाती है। साथ ही सेफ्टी के लिए यहाँ पर एक जाली दे रखी है जिससे आपके जो मजदूर काम करते हैं सेफली रहें, किसी तरह की उनको नुकसान नहीं हो। साथ ही दोस्तों यहाँ जो आप देख रहे हैं ये टूल बॉक्स है, इसके अंदर आपके मशीन के पाने वाने आप रख सकते हैं। साथ ही दोस्तों इस मशीन के अंदर जो आपके फसल का जो दाने वगैरह होते हैं, जो कचरा बाद में इकट्ठा हो जाता है पाल पर, उसे डालने के लिए भी एक छोटी सी पेटी दे रखी है। यहाँ हम इसे खोल के देखते हैं तो इसके अंदर हम जो भी कचरा वगैरह धूल मिट्टी वो डालते हैं तो आपकी फसल जाली पर छन कर नीचे की तरफ दूसरी फसल के साथ आसानी से आ सकती है, उसका कचरा ऊपर की तरफ छन जाता है। और साथियों अब चलते हैं हम यहाँ देखते हैं तो इस मशीन को बनाया है Punjab agrotech India private limited ने, भटिंडा रोड रामपुरा पुल भटिंडा Punjab की ये मशीन बनी हुई है। और सेफली सुरक्षा के कुछ नियम बता रखे हैं कि मशीन पर कार्य करते वक्त क्या-क्या ध्यान आपको रखना चाहिए। साथ ही दोस्तों इसके अंदर ऊपर दो जालियाँ चेंज होती है, एक नीचे जो जाली है ये हमेशा फिक्स रहती है। ऊपर मैंने अभी गेहूं की सेटिंग के लिए जालियाँ लगा रखी है, ये पूरी जाली मैंने गेहूं का सेट किया है और नीचे की तरफ बारीक जाली ये फिक्स रहती है।
अब दोस्तों हम आते हैं इसके हवा वाले सिस्टम पर। यहाँ से आप हवा को कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपकी फसल के जो दाने वगैरह निकल रहे हैं, अनाज जो निकल रहा है, उसमें अगर कचरा आ रहा हो तो यहाँ से आप उसको कम ज़्यादा सेट करके साफ़ कर सकते हैं और यहाँ से वो जो कचरा है वो सीधा उड़ के बाहर चला जाता है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं दोस्तों कि ये जो दिख रहा है, आप अगर तसले में आपकी फसल लेना चाहते हो तो आप अपनी फसल को यहाँ से तसले में ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों बहुत सी बार अपनी जो फसल निकलती है उसके अंदर धूल मिट्टी और जो खरपतवार है उसके बीज आते हैं, तो इसमें छोटी वाली जाली रहती है, उसके अंदर छनकर ये यहाँ से आप निकाल सकते हैं। मतलब इसके अंदर आप वो जो धूल मिट्टी और बारीक बारीक जो रहती हैं, छोटे मोटे बीज जो रहते हैं खरपतवार के, वो इसके अंदर आ जाते हैं। साथ ही दोस्तों अब यहाँ पर देख रहे हैं आप, यहाँ आप बारदान बोरी जो होती है आपका कट्टा वगैरह लगाकर फसल भर सकते हैं और ऊपर की तरफ इसको खोलकर आप इसका उपयोग सीधा जो आपकी ट्रॉली होती है ट्रैक्टर उसके अंदर डाल सकते हैं। यानी कि सिर्फ एक मजदूर इसको पीछे देने वाला चाहिए होता है फसल को, सीधा आप ट्रॉली में अगर डालते हो तो। और ये फैन बेल्ट उतारने के बाद आप तसले में नीचे लेना चाहते हो तो भी फसल आपकी नीचे की तरफ आ जाती है। यहाँ पर भी एक जाली दे रखी है सेफ्टी के लिए। और मैं बता रहा था दोस्तों आपको कि यहाँ जो आपकी फसल आती है वो छन के नीचे चली जाती है और कुछ कचरा जो रहता है यहाँ से उड़कर उस तरफ चला जाता है। उस तरफ का भी मैं पूरा आपको बताऊँगा। इसे आप उनचालीस हार्स पावर से लगाकर साठ हार्स पावर के ट्रैक्टर से आसानी से आप इसे चला सकते हैं। दोस्तों अब जो आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं आपको बता रहा था कि वो जो फसल है वो उसके जो डंटल है वो सीधे यहाँ से उड़कर इस साइड से फसल नीचे चली जाती है और डंटल इसमें आ जाते हैं और इसमें आकर ऊपर की तरफ जो आपकी टोकरी है वहाँ चले जाते हैं। चलिए अंदर देखते हैं। इसके अंदर देखने पर इसके अंदर कुछ राउंड में ऐसे लगा रखे हैं जो आपके जो डंटल वगैरह है उनको खींचकर सारा के सारा जो मटेरियल है उनको खींचकर वेस्ट मटेरियल को पीछे की तरफ डाले डाल देता है। इसके अंदर कुछ दाने भी आते हैं, फसल साफ निकालते हैं तो कुछ दाने भी अंदर चले जाते हैं तो वापस से वो मशीन के अंदर आ जाते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कि कुछ दाने जो डंटल वगैरह पड़े हैं जो वेस्ट है वो इस मशीन के अंदर चले जाते हैं। चलिए अब आगे चलते हैं। अब ये है जो यहाँ से आपका भूसा वगैरह बाहर की तरफ निकलता है वो सिस्टम है। और अब नीचे आते हैं तो ये ड्रम वगैरह भर जाता है तो हम इसे खोलकर आसानी से देख सकते हैं कि आपके ड्रम में ज़्यादा कचरा तो नहीं हुआ है आदि जानकारी देखने के लिए यहाँ हमको खोलना पड़ता है। ये फैन लगे हुए हैं और नीचे की तरफ मैंने आपको बताया जालियाँ जालियाँ यहाँ से खुलकर चेंज हो जाती है। जैसी भी फसल की आपको सेट करनी है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अब मैं आपको बता रहा था डंटल का, डंटल इसके अंदर होते हुए दोस्तों सीधा ऊपर चले जाते हैं। अब कभी-कभी डंटल फंस जाते हैं तो यहाँ से खोलकर आप जब भी मशीन साफ करनी हो तो डंटल वगैरह निकाल सकते हैं। अब चलिए दोस्तों डंटल किस तरफ गिरते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर भी आगे एक सेफ्टी के लिए जाली लगी हुई है जिससे मजदूर काफ़ी सेफली रहते हैं इसमें।
उनको सुरक्षा काफ़ी अच्छी इस मशीन के अंदर दे रखी है। अब जो डंठल आते हैं दोस्तों, वो इधर होके आपको एक छोटा सा पाइप दिख रहा है, इस केसिंग के ज़रिए, इस पाइप के ज़रिए नीचे की तरफ आ जाते हैं। कुछ डंठल पड़े हुए हैं, ये देखिए आप, ये डंठल इसके अंदर आ जाते हैं और फिर से मशीन के अंदर हो जाते हैं। साथ ही अगर बाद में मशीन को साफ़ करना है, कुछ धान वगैरह आपका बच जाता है, कुछ फसल बच जाती है, तो आप इसको नीचे से खोलकर वो आपका जो भी कचरा वगैरह है वो निकाल सकते हैं। साथ ही जाली रखने के लिए यहाँ जगह दे रखी है, कहीं आपको बाहर जाना है तो जालियाँ यहाँ रख के आसानी से जा सकते हैं। साथ ही ये जो आपको देख रहे देख रहे हैं, इससे आपकी जाली वगैरह साफ़ हो जाती है, जाली पर कचरा जम जाता है, तो इसके माध्यम से आप उस कचरे को साफ़ कर सकते हैं। दोस्तों ये इसके साथ तीन इस तीन इस तरीके की ये कटर के नीचे की जाली आती है। ये सबसे बारीक वाली जाली है जिसमें छोटे-छोटे जो सरसों वगैरह होते हैं, जो छोटे धान फसल होती है वो निकालने के लिए उपयोग की जाती है। एक बड़े डॉलर चने की भी आती है। साथ ही इसके साथ दोस्तों तीन चार जालियों का सेट आता है, ये डॉलर चने के लिए है। चार जालियों का सेट आता है, दो अंदर लगी हुई है, चार यहाँ पड़ी हुई है। इसकी ये बड़े आकार की जो जाली है इसमें आप डॉलर चना वगैरह निकाल सकते हैं। वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से साफ निकाल रही है, कितने मजदूरों की आवश्यकता हो रही है, वो भी आपको फसल निकालते हुए मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। फिलहाल ये देखिए आप चार जालियाँ या छोटी छोटी जालियाँ छोटे छोटे फसल के जो छोटे दाने की जो फसल होती है उन्हें निकालने के लिए उपयोग में ली जाती है। गेहूं वगैरह, सोया, ये सोयाबीन की आप देख रहे हैं। साथ ही इसबगोल और मेथी वगैरह के लिए बारीक वाली जाली आप देख रहे हैं। चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि फसल किस तरीके से निकलती है। इसके दोस्तों आप देख रहे हैं कि इस मशीन में हम गेहूं निकाल रहे हैं। गेहूं निकालने के लिए पीछे सिर्फ एक मजदूर की आवश्यकता होती है जो कि इस बास्केट, इस टोकरी के अंदर गेहूं की फूलियाँ देता रहता है। एक के बाद एक फूली ये अपने हिसाब से लेती रहती है और गेहूं निकालती रहती है। गेहूं जो निकलने की इसकी दर रहती है वो एक घंटे में साढ़े नौ बोरी के लगभग निकालता है। यदि आपने ट्रैक्टर की जो स्पीड है वो दस से ग्यारह के बीच में रख रखी है और पूरी जो ट्रॉली भरने की जो इसकी स्पीड है वो है लगभग दो घंटे पंद्रह बीस मिनट के अंदर पूरी ट्रॉली भर देती है। जो कि मेरे जो ट्रॉली है वो बीस बोरी की ट्रॉली बनी हुई है और ये आप देख रहे हैं गेहूं पूरी तरीके से साफ इसमें निकल रहे हैं, है ना। इसके अंदर कोई मजदूर की आवश्यकता नहीं होती, बस एक मजदूर होता है और ट्रॉली लगा के ट्रैक्टर सेट करने पर अकेला मजदूर पूरा गेहूं निकाल देते हैं, यदि आपके गेहूं इकट्ठा आपने कर रखे हैं तो। चलिए दोस्तों अब देखते हैं दूसरी फसल के बारे में। दोस्तों पहले गेहूँ निकाले, गेहूँ के बाद हम मेथी के बता देते हैं कि मेथी कैसे निकलती है। ये मेरे मजदूर है और जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो मेरा सहयोग करते हैं और बड़े हंसी मजाक के साथ मेरे साथ यहाँ खेतों में काम करते हैं। और चलिए हम इसके बीज देख लेते हैं कि मेथी का जो बीज होता है वो काफ़ी छोटा होता है और वो भी इस थ्रेसर मशीन में काफ़ी क्लीन निकल रहा है, साफ निकल रहा है। ये देखिए आप, मेथी का बीज साफ निकल रहा है। ऐसे मैंने कई सारे फसलें इस मशीन के अंदर निकाली है जो अभी तक मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। वो सारे वीडियो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाऊँगा क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अब चलिए हम चलते हैं चने के ऊपर। जो डॉलर चना होते हैं, काबुली चना होते हैं, वो अक्सर मशीनों के अंदर फूट जाते हैं, दालें बन जाती है। लेकिन इस थ्रेसर मशीन के अंदर वो भी काफ़ी साफ निकले हैं, बिल्कुल भी दाने नहीं हुए हैं। तो चलिए हम इसके बीज देख लेते हैं किस तरीके से चने के जो बीज निकल रहे हैं वो पूरी तरीके से साफ है। ये देखिए दोस्तों, इसके जो बीज आपको दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल साफ हैं, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है और दाल तो बिल्कुल भी नहीं बन रही है। दोस्तों कुल मिला के ये जो थ्रेसर मशीन है काफ़ी अच्छी मुझे लगी, काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है, ट्रैक्टर भी अच्छा एवरेज देता है। और इससे जुड़े अगर आपके कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर पूछें, मैं कोशिश करूँगा आपके सवालों के जवाब दे पाऊँ।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। लाइक करने के साथ साथ अन्य किसान भाइयों को शेयर करिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। जल्द मिलेंगे दोस्तों एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय भारत, जय किसान।